So hey guys, how are you all? This is your host engineer Abhishek Singh and you are watching My Mechanical Support. Guys, आज मैं आपको ये जो क्लॉक रहता है जिसमें ह्यूमिडिटी और temprature के साथ साथ दोस्तों डेट और टाइम सारी चीजें इसमें डिस्प्ले होती है, तो इस क्लॉक को चलिए मैं आपको पूरा सेटअप करके दिखाता हूं दोस्तों। ए टू जेड सेटअप मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। आप घर बैठे दोस्तों आराम से बस इस क्लॉक की मदद से टाइम और डेट तो दोस्तों कॉमन चीज है, लेकिन आप temprature ह्यूमिडिटी तहां तक दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं किस तरह से देखना है। देख सकते हैं दोस्तों पेंसिल बैटरी हमने इसके अंदर इंसर्ट कर दी है। अब आप देखेंगे दोस्तों यहां पे ये ऑन हो चला है। टाइम गलत दिखा रहा है चूंकि अभी अभी हमने बैटरी निकाला था इसका। यहां पे देख सकते हैं ऊपर में दोस्तों temprature यहां पे दिखा रहा है 32.7 डिग्री सेल्सियस। आप इस यूनिट को दोस्तों चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ह्यूमिडिटी दिखा रहा है कि हमारे वातावरण में कितना परसेंट ह्यूमिडिटी है। ह्यूमिडिटी हमेशा परसेंटेज में रहता है, तो 69 यानी कि 69%। देखिए दोस्तों यहाँ पे घट भी रहा है, 1% का यहाँ पे गिरावट आई है। 68% दोस्तों यहाँ पे ह्यूमिडिटी है। और जब भी इसको ऑन करेंगे दोस्तों ये अपने अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं यहां भी दोस्तों चेंजिंग हो रहा है, क्योंकि इसका जो सेंसर है दोस्तों ये बैटरी लगने के बाद काम करना स्टार्ट किया है, तो इस तरह से दोस्तों ये काम करता है। अब चलिए डेट टाइम और 12 घंटा के फॉर्मेट में देखना है, 24 घंटा के फॉर्मेट में देखना है, सारी चीजें दोस्तों ये तीन बटन की मदद से दोस्तों यहाँ पे आप जो है वो बदल सकते हैं, सेट कर सकते हैं। एक चीज और मैं आपको दिखाना चाहूंगा, सबसे पहले ऊपर से स्टार्ट करते हैं, तीनों चीज में हम लोग यहाँ पे बदलाव करेंगे। सबसे पहले देख सकते हैं दोस्तों कि 32.6 डिग्री सेल्सियस है। बहुत से लोग सेल्सियस अगर नहीं समझ हाइट में चाहते हैं तो मैं आपको यहां से दिखाता हूं दोस्तों किस तरह से कर सकते हैं। ये जो स्टैंड दिया हुआ है यहां पे, ये जो आप देखेंगे दोस्तों यहां पे स्टैंड दिया हुआ है ताकि इस घड़ी को इस तरह से दोस्तों हम रख सकते हैं। तो इसी, इसी स्टैंड के नीचे में दोस्तों आप देखेंगे यहां पे एक ब्लैक कलर का ये बटन दिख रहा है, ठीक है। इसको आपको प्रेस करना है। इसको इस तरह से देखिए, आवाज भी आपको सुनाई दे रहा होगा। इस तरह से आप प्रेस करते हैं तो आप देखेंगे यहां पे चेंज होगा। ये, ये डिग्री सेल्सियस है, एक बार दबाने के बाद फ़ारेनहाइट आ गया, फिर एक बार नीचे से डिग्री सेल्सियस। डिग्री सेल्सियस बहुत से लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आता है, इसलिए हम डिग्री सेल्सियस पे ही छोड़ देते हैं। अब इसको इस तरह से दोस्तों बंद कर देंगे। ये बेसिकली एक स्टैंड था जो कि टेबल वगैरह में रखने में काम आता है। अब चलिए दोस्तों और कुछ इसमें हम लोग सेटिंग कर लेते हैं। तो सेटिंग करने के लिए ये हमारा temprature सेट हो चुका है, ह्यूमिडिटी में कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, इसको मोड दोस्तों इसमें नहीं दिया हुआ है। अब यहां पर दोस्तों यहां पे देख सकते हैं एएम लिखा हुआ है, बारह बज के दो मिनट हो रहा है, लेकिन अभी दोस्तों एक्चुअल अगर समय देखेंगे तो कुछ और ही हो रहा है। तो चलिए देखते हैं। और ये मेमोरी वाला बटन है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहां मेमोरी वाला जैसे ही प्रेस करूंगा दोस्तों यहां पे देख सकते हैं मैक्सिमम temprature 32.7 डिग्री सेल्सियस था और 69% जो है वो ह्यूमिडिटी मैक्सिमम है, ठीक है।
मैक्सिमम आ गया। फिर एक बार प्रेस करेंगे इसी को, मेमोरी को ही दोस्तों, तो यहाँ पे दिखाएगा आपको कि मिनिमम temprature जो है 32.5 डिग्री सेल्सियस था और सड़सठ परसेंट जो है वो मिनिमम ह्यूमिडिटी था। और ये दोस्तों यहाँ पे मैक्स और मिन देखिए यहाँ मैक्सिमम आ गया। मैक्सिमम हमारा जब से घर ही चल रहा है तब से मैक्सिमम कितना ये रिकॉर्ड कर पाया है और यहाँ पे मिनिमम कितना रिकॉर्ड पर कर पाया है दोस्तों। फिर एक बार अगर प्रेस करते हैं तो यहाँ से मैक्स और मिन हट गया, मतलब अभी ये लाइव हो गया, ठीक है। अभी जितना temprature होगा, ह्यूमिडिटी होगा, ये हमें अभी लाइव शो कर रहा है। अब चलिए दोस्तों यहाँ पे डेट और टाइम पे आ जाते हैं। मेमोरी वाले का कुछ काम नहीं है, मोड और एडजस्ट से हमको इसको सेटिंग करना है। तो किस तरह से करते हैं ये आप समझ लीजिए दोस्तों। टाइम सेट करने के लिए आप देख सकते हैं दोस्तों टाइम अभी यहाँ पे सही नहीं दिखा रहा है। टाइम सेट करने के लिए क्या कर सकते हैं दोस्तों कि मोड को थोड़ा देर दबा करके आपको रखना है। जैसे ही दबा करके रखेंगे दोस्तों ये आ गया अब एडिट मोड में। अब इसको एडिट करने के लिए यहाँ से एडजस्ट करेंगे, कितना मिनट चाहिए हमें, मान लीजिए 20 मिनट चाहिए तो इसको दोस्तों 20 हमने कर दिया। फिर एक बार आपको मोड को दबाना है दोस्तों, आप देखेंगे आवर वाला जो है वो ब्लिंक कर रहा है, मतलब ये एडिट मोड में आ गया। तो अब एडजस्ट करेंगे कितना, 8 बजा देते हैं। चलिए 8 9 10 अपने मर्जी से कितना भी दोस्तों आप कर सकते हैं जो सही टाइम है। इसके बाद दोस्तों फिर से आपको एक बार मोड दबाना है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं 12 घंटा के फॉर्मेट में रखना चाहते हैं या 24 घंटा के, तो मैं इसको 24 घंटा के फॉर्मेट में रख देता हूं, फिर आपको चेंज करके दिखाऊंगा। फिर मोड करते हैं दोस्तों, फिर देख सकते हैं दोस्तों कि मोड में आप देख सकते हैं कि 2018 है, 19 है, 20 है। हम वीडियो दोस्तों 2022 में बना रहे हैं, 21 2022 यहाँ पे डेट भी आ गया है, ठीक है, ईयर आ गया है। अब चलिए इसको दोस्तों मंथ को एडिट करते हैं। मंथ 1 है, अभी मैं वीडियो बना रहा हूं दोस्तों सातवें महीना में, तो इसको चलिए 7 कर लेते हैं। फिर दोस्तों मोड करते हैं, ठीक है। अब आप देखेंगे डे, ठीक है, कौन से तारीख को दोस्तों हम बना रहे वीडियो, तो यहाँ पे 10 तारीख हो रहा है। 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो इस तरह से हर चीज को दोस्तों एडिट कर
तो दोस्तों चलिए मैं आपको इसी घड़ी में अलार्म भी सेट करके दिखाता हूँ किस तरह से अलार्म सेट करते हैं। जिस तरह से दोस्तों हम लोग टाइम सेटिंग करते थे, मोड को इस तरह से प्रेस करके रखेंगे, एडिट मोड में आ जाएगा। अब इसको एडजस्ट करेंगे, एडजस्ट बटन की मदद से दोस्तों मिनट को हम एडजस्ट कर लेते हैं, आपकी जितनी मर्जी। चलिए मैं यहाँ पे 30, 31, 32, 32 पे छोड़ देते हैं, 33 पे छोड़ देते हैं। फिर से एक बार मोड दबा देते हैं दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आवर वाला, जो घंटे वाला है वो अब जो है वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एडिट हो रहा है, लेकिन 13 बज गया, चूंकि यहाँ पे 24 आवर का फॉर्मेट में था। अब इसको चलिए 12 आवर के फॉर्मेट में करेंगे दोस्तों। अब यहाँ पे सेटिंग हो चुकी।
तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे एक बज के तैतीस मिनट, चूंकि यहाँ पे हमने 12 घंटा वाला किया है, अगर 24 घंटा वाला होता तो तेरह बज के तैतीस मिनट दिखाते हैं।
दोस्तों एक बार जान लीजिए इसमें क्या क्या हम लोग कर सकते हैं। temprature देख सकते हैं, ह्यूमिडिटी चेक कर सकते हैं, अलार्म लगा सकते हैं दोस्तों, टाइम देख सकते हैं, डेट देख सकते हैं और साथ ही साथ इसको 12 आवर और 24 आवर दोनों फॉर्मेट में हम लोग टाइम देख सकते हैं। तो सारी चीज का सेटिंग और किस तरह से ये ऑपरेट होता है और इसको चलाने के लिए दोस्तों आपको मैं दिखा दूं लास्ट में, चलिए आपको लास्ट में दिखा देता हूं। ये छोटे सी पेंसिल बैटरी आप देख सकते हैं 1.5 वोल्ट का ये बैटरी जो है वो इसको चलाने के लिए यूज होता है। कंपनी कोई सा भी आप ले सकते हैं, किसी में कोई दबाव नहीं है। तो इस तरह से दोस्तों ये काम करता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों बहुत से लोग, बहुत से लोग दोस्तों इस चीज को समझ गए होंगे और जब भी इसको परचेज करेंगे या फिर परेशान होंगे अगर टाइम डेट सेटिंग करने के लिए, तो वो इस चीज से बहुत कुछ सीखे होंगे। फिर मिलते हैं दोस्तों, इजाजत दीजिए, नमस्कार, धन्यवाद।